तो कल मैं थोड़ा सा बिजी था इसलिए मनी इन दा बैंक पेपर व्यू को मैं कल कबर नहीं कर पाया लेकिन मनी इन दा बैंक की important moments of matches मैं इस वीडियो में कबर करने वाला हूँ और साथ ही WWE से जुड़ी latest news भी आपके लेके आ चुका हूँ तो स्वागत है आपका wrestling bro में मेरा नाम है रिशब जल्दी से स्टार्ट करते हैं वीडियो को तो कल की मनी इन दा बैंक में बिल्कुल वही हुआ जैसा मैंने कहा था Drew McIntyre कल Mr. Money in the Bank बन गए और Damon Priest और Seth Rollins की match में cash in करने भी आ गए लेकिन जैसा की मैंने कहा था CM Punk ने भी Money in the Bank में इंटरफेर किया और Drew McIntyre का WWE Champion बनने का सपना तोड़ दिया अब ये तो नहीं पता कि Drew McIntyre का ये Money in the Bank cash in waste हुआ है या नहीं क्योंकि news आ रही है कि इस cash in को WWE accept नहीं कर रही है अब ये cash in हुआ है नहीं ये तो हमें raw में ही पता चलने वाला है दूसी तरफ Mrs. Money in the Bank बन चुकी है हमारी Tiffany Straton और मैं ये भी बता दू कि Tiffany अपना Money in the Bank नाया जैक्स पर ही cash in करने वाली है Intercontinental Championship के match में Sammy Zen ने Braun Breaker को हरा दिया है और अपनी Championship belt defend कर ली है और show की main event में six men tag team match में bloodline में Kevin Owens, Randy Orton और Cody Rhodes को हरा दिया है और इस match में Solo Sikuba ने Cody Rhodes को pinfall से हराया है कल के Money in the Bank की सबसे अच्छी बात ये रही कि हमें हमारे 16 time world champion John Cena देखने को मिले और सबसे emotional बात ये थी कि John Cena ने अपने retirement का announcement कर दिया है 2025 का Royal Lamble, 2025 का Elimination Chamber और WrestleMania 40 बन John Cena के last pay-per-view events होने वाले है और मैं दिल से चाहता हूँ कि John Cena हमें एक पर फिर से अपने prime में देखने को मिले और 17 time world champion भी बने John Cena कल जो t-shirt पहन कर आये थे उस पे लिखा था the last time is now और after this you can't see me यार मैं John Cena के retirement के लिए बिल्कुल भी ready नहीं हूँ John Cena किसी भी superstar से बढ़करने है मेरे लिए John Cena ने जो moment समको दिये हैं वो शायद कोई और superstar ही दे पाएगा और मैं ये भी चाहता हूँ कि John Cena का farewell बिल्कुल वैसा ही हो जैसे वो deserve परते हैं तो अगर आप भी John Cena के fans हैं तो चैनल को subscribe ज़रू कर देना बात करना चाहते हैं तो इंस्टा की link description में है DM कर देना www.cd latest news तो महलाता ही रहूँगा मिलते हैं अगली वीडियो में तब तक के लिए बाए बाए